नमस्कार मित्रों, यदि आप AePS संचालक हैं, आधार कार्ड से निकासी का काम करते हैं, किसी भी कंपनी का आईडी चलाते हैं, तो वैसे में आपने एल जीरो fingerprint, पुराने फिंगरप्रिंट, मंत्रा, मोर्फो सभी का सभी बंद हो जाएगा। ये न्यूज तो आपने सुना होगा, लेकिन अब एक नया जानकारी निकल के आ रही है कि ये मंत्रा का L one device बंद हो जाएगा। क्या ये सही है? सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में कि मंत्रा का एल जीरो fingerprint, Morpho का L zero fingerprint device बंद होने के बाद AePS संचालक आधार कार्ड से निकासी करने वाले रिटेलर के लिए एकमात्र विकल्प यानी कि मंत्रा का या मोर्फो का L one device purchase करना था, खरीदना था। लेकिन वैसे में अब न्यूज निकल के आ रही है कि मंत्रा का L one fingerprint device भी बंद होगा। क्या सच न्यूज है, सब कुछ जानेंगे। आधार कार्ड से निकासी करने वाले रिटेलर से हमारा नम्र निवेदन है कि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हम जब भी वीडियो डालते हैं बिना प्रूफ्ड का नहीं डालते हैं। तो आधार कार्ड से निकासी करने वाले रिटेलर को एक बड़ा संकट का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि मंत्रा का एल जीरो और मोर्फो का L zero fingerprint device बंद होने के बाद एक नया खबर आ गया है कि मंत्रा का L one fingerprint device भी बंद होगा। तो वैसे में चलिए जानते हैं कि क्या कुछ खबर है। मंत्रा L वन यानी कि मंत्रा एक सौ दस मॉडल भी बंद होएगा, क्योंकि अभी हाल ही में चालू किया गया है मंत्रा का L one fingerprint device. अब आप सोच रहे होंगे कि भाई इतना जल्दी चालू करके इतना जल्दी बंद क्यों करेगा। तो चलिए यू I D का एक गाइडलाइन दिखाता हूं, जैसा स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा होगा क्योंकि ये इंग्लिश में है। अगर इंग्लिश आपका अच्छा है तब तो कोई बात नहीं, लेकिन इंग्लिश अगर आप नहीं जानते तो मैं हिंदी में भी करके आपको समझाने वाला हूं, आपको पूरा पूरा दिखा देता हूं। तो चलिए सब कुछ जानकारी देता हूं कि Mantra L one fingerprint device क्या सच में बंद होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन हमारे व्यूअर से, प्यारे प्यारे व्यूअर से एक छोटा सा निवेदन कि आप लोग सब्सक्राइब करने भूल जाते हैं, तो निवेदन है सब्सक्राइब जरूर करिएगा, एक लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। यदि आप ऑनलाइन का काम करते हैं, सी एस सी चलाते हैं, या फिर आपका किसी भी तरह का ऑनलाइन शॉप है या आधार कार्ड से निकासी का काम करते हैं, सी एस पी चलाते हैं, तो ये चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। जब भी कोई नया अपडेट होगा हम आपके लिए पुनः लेके आएंगे। तो पहले स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं ये गाइडलाइन, मैं पहले इसको हिंदी में कर देता हूं, जैसा कि हिंदी में आप देख पा रहे हैं। तो यहां पे साफ साफ दिया हुआ है कि भाई विषय में एकदम क्लियर आप देख पा रहे हैं, मंत्रा L one device को जो है यहां पे साफ साफ क्लियर मंत्रा फिंगरप्रिंट डिवाइस के बारे में दिया हुआ है। और यहां पे एक सबसे लास्ट में आपको इंपॉर्टेंट बात दिखा दूं, जो Mantra fingerprint L one device बंद होने की बात। तो यहां पे देखिए बिल्कुल कुछ कुछ दिया हुआ है कि भाई ये मंत्रा फिंगरप्रिंट डिवाइस में जो है कुछ त्रुटि पाया गया है, कुछ कमजोरी पाया गया है, जिसके वजह से जो है मंत्रा फिंगरप्रिंट डिवाइस को निलंबित कर दिया गया है। यानी कि कुल मिलाकर स्क्रीन पे साफ साफ देख पा रहे हैं, यहाँ पे नीचे सबसे लास्ट लाइन देखिए तो Mantra Softech private limited company का जो M M S hundred ten है, यानी कि L one fingerprint device है, उसको जो है निलंबित कर दिया गया है, एकदम साफ साफ लिख दिया गया है। तो इसके पीछे कारण यह है कि यू I D के अनुसार यू I D को ये ऐसा लग रहा है, ये कारण क्या है ये भी समझा देता हूं। कारण यह है कि मंत्रा L one device जब लाया गया तो यू I D ने यह सोच के लाया था कि भाई सिक्योरिटी ज्यादा होगा, इस डिवाइस में। यही कहा जा रहा था कि भाई L one fingerprint device पुराने डिवाइस L zero device से ज्यादा सिक्योरिटी हो, यानी कि यू I D का वो सोच बिल्कुल सही नहीं निकला। यह जब मंत्रा आर डी सर्विस जो कि Mantra L one fingerprint device में कुछ खामियां बताया गया है, कुछ कमियां बताया गया है, यानी कि सुरक्षा के दृष्टिकोण से यह डिवाइस जो है कुछ कमियां बताया गया है, जैसा स्क्रीन पे आप साफ साफ देख भी पा रहे हैं। यानी कि मंत्रा यू I D को लग रहा है कि भाई ये डिवाइस में कुछ कमियां है, जो कि आप इस, इस कारण से ये डिवाइस जो है फिलहाल निलंबित कर दिया गया है। लेकिन आगे क्या होगा दिलचस्प होगा, देखने लायक बात होगा। अपडेट के लिए ऐसे ही तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।